हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज की तारीख है 9 अगस्त 2024। आज के करंट अफेयर क्वेश्चन और लल्लन टॉप प्रश्नों में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे Medhansh Series का पार्ट 31, जिसमें आप सभी को 20 करंट अफेयर क्वेश्चन जो कि 5 से 6 महीने पुराने होंगे, इसको रिवीजन करने वाले हैं। तो अपने Medhansh Series के इकतीसवें पार्ट में 20 करंट अफेयर क्वेश्चन देखेंगे और 9 अगस्त के करंट अफेयर क्वेश्चन में हम 10 करंट नए करंट अफेयर क्वेश्चन और साथ में जो भी ऑप्शन होगा उसको सॉल्व करने वाले हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं अपने आज के पहले करंट अफेयर क्वेश्चन। हाल ही में चर्चा में रही बी रेडी रिपोर्ट का संबंध किससे है? तो बी रेडी रिपोर्ट कौन जारी करता है? तो यह जारी करता है विश्व बैंक। ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा। बी रेडी रिपोर्ट अगर पूछे कौन जारी करता है तो यह जारी किया जाता है वर्ल्ड बैंक के द्वारा, जिसे विश्व बैंक भी कहते हैं। इसमें बी का मतलब होता है बिजनेस रेडी रिपोर्ट। यह जो है रिपोर्ट कब से जारी की जाएगी और यह पहली बार जारी की जाएगी 3 अक्टूबर 2024 से यह रिपोर्ट पहली बार जारी की जाएगी विश्व बैंक के द्वारा। इसमें यह दर्शाया जाएगा कि किसी भी देश में निवेश को बढ़ावा देने के लिए वहाँ की माहौल, कारोबारी माहौल कैसा है, तो यह रिपोर्ट जारी की जाएगी। इसमें जो है बी रेडी रिपोर्ट में निवेश और कारोबारी माहौल के बारे में बताया जाएगा। नेक्स्ट अगर प्रश्न की बात करते हैं, विश्व बैंक, विश्व बैंक और इसके साथ साथ आईएमएफ यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इसकी पूछे स्थापना कब किया गया था? तो इसकी स्थापना की जाती है ब्रेटन वुड्स सम्मेलन से की जाती है 1944 में। इन दोनों संगठनों को जो है जुड़वा बहन भी कहते हैं। अगर क्वेश्चन पूछे कि जुड़वा बहन किन दो संगठनों को कहते हैं तो वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ को कहते हैं। इन दोनों संगठनों का मुख्यालय एक ही जगह पे है, वाशिंगटन डीसी, जो कि यूएसए की राजधानी है। यहाँ पे इन दोनों संगठनों का मुख्यालय है। वर्ल्ड बैंक के अगर पूछे वर्तमान में अध्यक्ष कौन है तो अजय बंगा साहब वर्ल्ड बैंक के वर्तमान में अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट हमारा है डब्ल्यूटीओ, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को किया गया था। इसका मुख्यालय जिनेवा में है। और किस संधि की सिफारिश पर डब्ल्यूटीओ की स्थापना की जाती है तो मास्ट्रिच संधि से इसकी स्थापना की जाती है। वर्तमान में डब्ल्यूटीओ की अध्यक्ष पूछे कौन है तो नागोजी ओंकाजा इवेला हैं, जो कि डब्ल्यूटीओ की पहली कोई महिला अध्यक्ष बनाई गई हैं। डब्ल्यूटीओ में वर्तमान में एक सौ चौंसठ सदस्य देश हैं। एक सौ चौंसठवां सदस्य देश कौन सा है तो यह अफगानिस्तान है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, इसकी स्थापना कब होती है तो 1971 को होता है। इसका मुख्यालय जिनेवा में है। और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो दावोस में हर बार बैठक होती है, यह शीतकालीन बैठक होती है। इसके द्वारा जो है एक रिपोर्ट जारी किया जाता है जिसका नाम है ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स। इसमें अगर पूछे भारत की रैंक कितनी है तो भारत की रैंक है 129। ये है इंडिया की rank global gender gap index में। नेक्स्ट ऑप्शन हमारा है W H O, world health organisation. इसकी स्थापना 7 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस सौ अड़तालीस को होता है। इसका मुख्यालय जिनेवा में है और वर्तमान में डब्ल्यू एच ओ के अध्यक्ष कौन है तो डॉक्टर टेड्रोस है।
नेक्स्ट हमारा दूसरा प्रश्न है, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री अहमद हचानी को बर्खास्त किया गया है? अहमद हचानी किस देश के प्राइम मिनिस्टर हैं जिनको भी हाल ही में बर्खास्त किया गया है? ऑप्शन बांग्लादेश, ट्यूनीसिया, तुर्की, इजराइल। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, ट्यूनीसिया के प्राइम मिनिस्टर हैं। अहमद हचानी ये जो है ट्यूनीसिया के प्राइम मिनिस्टर थे, इन्हें अभी जो है बर्खास्त कर दिया गया है। किस रीजन से? तो रीजन बताया गया है कि देश में यानी ट्यूनीसिया देश में पानी और बिजली का असंतोष जनता के बीच उत्पन्न हो गया था, जिसके कारण अहमद हचानी को जो है बर्खास्त कर दिया गया पीएम पद से। और अगर बात करें कि ट्यूनीसिया के नए प्रधानमंत्री किसे बनाया गया है, तो नए प्रधानमंत्री बने हैं कामेल मंदौरी। कौन बने हैं? तो कामेल मंदौरी जो है ट्यूनीसिया के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं। ट्यूनीसिया देश अगर पूछे किस महाद्वीप का देश है, तो यह अफ्रीका महाद्वीप का एक देश है। अभी जो है बांग्लादेश के पीएम जिनका नाम है शेख हसीना, इन्होंने भी अपने पद से इस्तीफा दे दिया गया है। और यहाँ पर जो है बांग्लादेश में अंतरिम सरकार के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, तो मोहम्मद यूनुस को नियुक्त किया गया है। इन्हें जो है 2006 में शांति का नोबेल पुरस्कार भी प्रदान किया जा चुका है। तो बांग्लादेश के अंतरिम सरकार के प्रमुख कौन बनाए गए हैं? मोहम्मद यूनुस बनाए गए हैं। सिंगापुर के पीएम कौन है? तो लॉरेंस बोंग यहाँ के सिंगापुर के नए पीएम बनाए गए हैं। रूस के पीएम कौन है? तो मिखाइल मिशुस्तिन ये रूस के पीएम है। और रूस के अगर पूछे राष्ट्रपति कौन है, तो व्लादिमीर पुतिन जी हैं। तीसरा प्रश्न हमारा है, हाल ही में पहले विज्ञान रत्न पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? तो पहला विज्ञान रत्न पुरस्कार किसे दिया गया है? Samir V Kamat, Shridhar Parrikar Somnath, doctor S Somnath, Govind Rajan Padmanabhan. तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। इसके बारे में व्याख्या देखें तो विज्ञान रत्न पुरस्कार इसकी पहली बार शुरुआत हुई है, तो यह अवार्ड जरूर याद रखेंगे। तो यह पहली बार किसे प्रदान किया गया है? तो गोविंद रंजन पद्मनाभन जी को पहली बार जो है विज्ञान रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इन्हें यह अवार्ड कब दिया जाएगा? तो अवार्ड दिया जाएगा 23 अगस्त 2024 को इन्हें विज्ञान रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा, क्योंकि 23 अगस्त को ही राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाया जाता है हर साल। अब जो है राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस कब मनाया जाएगा? तो यह 23 अगस्त को मनाया जाएगा। 23 अगस्त को ही विज्ञान रत्न पुरस्कार किसे दिया जाएगा? तो गोविंद राजन पद्म पद्मनाभन जी को दिया जाएगा। अगर वहीं बात करें कि एक और अवार्ड आप सभी को याद रखना है जो कि इंपॉर्टेंट है, विज्ञान टीम अवार्ड पूछे किसे दिया गया है, तो यह इसरो की टीम को दिया गया है, जिसने चंद्रयान थर्ड की ठंडी चंद्रयान थर्ड को जो भी टीम सदस्य मिलकर चंद्रयान थर्ड को चांद के साउथ पोल पर भेजे थे, उन्हें जो है विज्ञान टीम अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट हमारा है इसरो। इसरो की स्थापना पूछे कब की गई थी? तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को किया गया था। वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष कौन है? एस सोमनाथ जी हैं। इनकी आत्मकथा का क्या नाम है? तो इनकी आत्मकथा का नाम है शेर जिसने चांदनी पी ली, इनकी आत्मकथा का नाम है।
इसरो का अगर पूछे मुख्यालय कहाँ पे है तो इसरो का हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में। नेक्स्ट प्रश्न है डीआरडीओ। डीआरडीओ की स्थापना कब की जाती है? तो 1 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को किया जाता है। इसका मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। और वर्तमान में डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? तो समीर वी कामत इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं। 9 अगस्त के बारे में दो महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में देख लेते हैं, जो कि आज की तारीख है 9 अगस्त। तो 9 अगस्त 1925 को काकोरी ट्रेन एक्शन हुआ था। 9 अगस्त 1945 को भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ था और इसके साथ साथ जो है 9 अगस्त 1945 को जो है नागासाकी पर परमाणु बम गिराया गया था। इस परमाणु बम का क्या नाम था? तो फैटमैन, फैटमैन इस परमाणु बम का नाम था। और परमाणु बम पूछे कि किस देश ने गिराया था नागासाकी पर, तो यूएसए के द्वारा गिराया गया था। नागासाकी अगर पूछे शहर किस देश में है तो यह जापान का शहर है। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है चौथा, हाल ही में भारतीय सेना ने पर्वत प्रहार अभ्यास कहाँ आयोजित किया है? तो पर्वत, पर्वत प्रहार अभ्यास अगर पूछे किसने शुरू किया है तो भारतीय नौसेना ने कहाँ पर शुरू किया है? जम्मू कश्मीर, लद्दाख, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश। तो इसका सही जवाब हो जाएगा लद्दाख में शुरू किया गया है। पर्वत प्रहार अभ्यास अगर पूछे कहाँ शुरू किया गया है तो यह शुरू किया गया है, इसका आयोजन यानी होस्ट कहाँ किया गया है तो लद्दाख में किया गया है। किस जगह पे? तो एल ए सी यानी line, line of actual control के पास जो है पर्वत प्रहार अभ्यास का आयोजन किया गया है। और आयोजक यानी कि इस किसके साथ यह अभ्यास किया गया है तो भारतीय सेना के द्वारा यह अभ्यास किया गया है। अगर याद रखेंगे जो ये एल ए सी है, एल ए सी अगर पूछे किसके बीच में यह विवाद है तो भारत और चीन के बीच में यह सीमा बनाता है एल ए सी। इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी आप सभी को दे दें। ये वाला हमारा जो है जम्मू कश्मीर यानी लद्दाख का भाग है, तो यहाँ से लेकर इतना भाग जो है किसका है? जम्मू कश्मीर का है। और इसके बाद जो है यहाँ से लेकर इतना भाग किसका है तो हिमाचल प्रदेश का ये वाला भाग है। और यहीं पर एक छोटा सा ऐसे लकीर खींचा गया, मतलब लाइन है, जिसको कहते हैं एल ए सी यानी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। और इसके बाद वाला जो क्षेत्र है इसे कहते हैं अक्साई चीन। तो इस पर जो है किसका अधिकार है तो इस पर चीन का अधिकार है। तो चीन और भारत के बीच में जो रेखा, ये नियंत्रण रेखा स्थापित की गई है, इसी का नाम है एल ए सी। तो यहीं पर एल ए सी के स्थान पर ही पर्वत प्रहार अभ्यास का आयोजन इंडियन आर्मी के द्वारा किया गया है। तो ये अक्साई चीन है, इस पर चीन का अधिकार है। और एक रेखा इधर से खींची गई है जिसे कहते हैं L O C, line of actual control. इसे कहते हैं L O C, line of actual control. यह किसके बीच में है तो भारत और पाकिस्तान के बीच में यह विवाद है, ठीक है। तो ये वाला क्षेत्र जो है हमारा ये भी है और इस पर अधिकार किसका है तो इस पर भी अधिकार पाकिस्तान का है। तो याद रखेंगे एल ए सी किसके बीच है, भारत और पाकिस्तान के बीच में, सॉरी एल ओ सी किसके बीच में है तो भारत और पाकिस्तान के बीच में है। एल ए सी किसके बीच में है तो भारत और चाइना के बीच में है। नेक्स्ट अगर प्रश्न की बात करते हैं, विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित युद्ध स्थल का क्या नाम है तो सियाचिन है। ये वाला जगह एक बार फिर से आप सभी को बता दें, यहाँ पे जो क्षेत्र पड़ता है इसे ही सियाचिन कहते हैं, ठीक है। सियाचिन जो है विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित युद्ध स्थल है। और अगर पूछे सियाचिन किस घाटी में स्थित है तो नुब्रा घाटी में स्थित है। और सियाचिन से अगर पूछे कौन सी नदी प्रवाहित होती है तो सियोल नदी प्रवाहित होती है। लद्दाख में अगर पूछे दो जिले हैं, एक तो कारगिल है और दूसरा लेह है। और लेह जो है यह कारगिल के, यह लद्दाख की राजधानी है। तो लद्दाख की राजधानी का क्या नाम है? लेह है। चीन से सीमा बनाने वाले भारत के कौन कौन से राज्य हैं इसको देख लेते हैं। लद्दाख, इसे तो ये तो यूनियन टेरिटरी है। इसके बाद हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, ये सभी राज्य जो है चीन से सीमा बनाते हैं। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, पांचवा प्रश्न देख लेते हैं। पांचवा प्रश्न हमारा है, पेरिस ओलंपिक 2024 में भारतीय हॉकी टीम ने कौन सा पदक जीता है? तो पेरिस ओलंपिक 2024 में हॉकी टीम में भारतीय टीम ने कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक, रजत पदक, कांस्य पदक या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, कांस्य पदक जीता गया है। इसकी व्याख्या देखें तो पेरिस ओलंपिक 2024 में 8 अगस्त यानी कल की तारीख में हॉकी में अगर पूछे कि भारतीय टीम ने कौन सा पदक जीता है तो भारतीय टीम ने ब्रॉन्ज मेडल यानी कांस्य पदक जीता है। और किसको हराकर? तो स्पेन को हराकर कांस्य पदक भारतीय टीम ने जीत लिया है। जो पे जो ओलंपिक हुआ था 2020 में, 2020 के जो ओलंपिक हुआ था ये कहाँ पर हुआ था? ये टोक्यो में हुआ था। टोक्यो यानी जापान में हुआ था। इसमें भी भारतीय टीम ने क्या जीता था? तो ब्रॉन्ज मेडल जीता था। और 2024 के ओलंपिक में भी भारतीय टीम ने क्या जीता है? ब्रॉन्ज मेडल जीता है। यहाँ पर किसको हराया है? तो 2024 के पेरिस ओलंपिक में स्पेन को हराया था। और यहाँ पे अगर टोक्यो ओलंपिक में भारत ने किसको हराया था? तो जर्मनी को हराया था। अगर बात करते हैं भारतीय टीम की तरफ से गोलकीपर कौन है तो विश्व के फेमस गोलकीपर हैं पी आर श्रीजेश। इन्हें जो है गोल्ड, जो ये ब्रॉन्ज मेडल जीता गया था भारतीय टीम के द्वारा, इन्होंने ये टीम, अपनी टीम ने इनको जो है पी आर श्रीजेश जी को अपना ब्रॉन्ज मेडल इनको जो है दे दिया, इनके सम्मान में इनको दे दिया, ठीक है। क्योंकि अब ये जो है ओलंपिक से ये क्या कह सकते हैं कि भारतीय टीम से ये हॉकी के टीम से ये संन्यास लेने वाले हैं। दो गोलकीपर अगर पूछे कि दो गोल करने वाले भारत के पहले खिलाड़ी कौन बन गए हैं तो ओलंपिक में दो गोल करने वाले हरमनप्रीत सिंह बन गए हैं, जो कि 2024 के ओलंपिक में इन्होंने दो, दो गोल किया है। हॉकी में गोल्ड अगर पूछे किसने जीता है तो नीदरलैंड ने जीता है। और हॉकी में सिल्वर किसने जीता है तो जर्मनी ने जीता है। तीनों याद रखेंगे, गोल्ड मेडल किसने जीता है हॉकी में नीदरलैंड, और हॉकी में सिल्वर किसने जीता है जर्मनी ने, और हॉकी में ब्रॉन्ज मेडल किसने जीता है तो भारत ने जीता है स्पेन को हराकर। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अगर पूछे अध्यक्ष कौन है तो तैयब इकराम है। तो तैयब इकराम जी ने भारतीय टीम को ब्रॉन्ज मेडल अभी तो पेरिस ओलंपिक में प्रदान किया है। भारतीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष कौन है तो दिलीप टर्की हैं। अंतर्राष्ट्रीय की कौन है तैयब इकराम है, और भारतीय टीम के कौन है तो दिलीप टर्की जी हैं।
पेरिस ओलंपिक 2024 में भाला फेंक में सिल्वर मेडल किसने जीता है? तो नीरज चोपड़ा जी ने जीता है। अब की बार जो है नीरज चोपड़ा जी ने भाला फेंक में सिल्वर मेडल जीता है। अगर वहीं टोक्यो ओलंपिक की बात करते हैं जो 2020 में हुआ था, इसमें नीरज चोपड़ा जी ने गोल्ड मेडल जीता था। ठीक है, तो ये यहाँ से याद रखेंगे, टोक्यो ओलंपिक में गोल्ड जीते हैं और पेरिस ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीते हैं। अरशद नदीम, अरशद नदीम जो कि ये पाकिस्तान के भाला फेंक फेंकने वाले प्लेयर हैं, इन्होंने विश्व रिकॉर्ड, एक नया विश्व रिकॉर्ड बना दिया है। इन्होंने 92.97 मीटर दूर जो है भाला फेंक कर एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है और इन्होंने भाला फेंक में गोल्ड मेडल जीत लिया है। तो पाकिस्तान के भाला फेंकने वाले अरशद अरशद नदीम जी ने क्या जीता है? गोल्ड मेडल जीत लिया है और इन्होंने एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है 92.97 मीटर दूर भाला फेंक कर। ठीक है, तो गोल्ड किसने जीता? पाकिस्तान ने। सिल्वर किसने जीता है? भारत ने। छठा प्रश्न हमारा है, हाल ही में दिवंगत हुए बुद्धदेव भट्टाचार्य किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? तो बुद्धदेव भट्टाचार्य जी किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? तो ये पश्चिम बंगाल के थे। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। बुद्ध भट्टाचार्य जी ये पश्चिम बंगाल के पूर्व सीएम थे, जिनका भी हाल ही में निधन हो गया है। ये दो दो हज़ार से लेकर 2011 तक सीएम रहे हैं। इसके बाद जो है पश्चिम बंगाल की सीएम कौन बन गई हैं? ममता बनर्जी जी बन गई हैं और तब से लेकर अभी तक जो है कौन है? ममता बनर्जी जी ही पश्चिम बंगाल की सीएम हैं। नेक्स्ट अगर बात कर लेते हैं इब्राहिम रईसी, जिनका भी हाल ही में हेलीकॉप्टर दुर्घटना में निधन हो गया है, इनका क्या नाम है? तो इब्राहिम रईसी ये कहाँ के राष्ट्रपति थे? तो ये ईरान के राष्ट्रपति थे। राजीव तारानाथ जी ये जो है फेमस सरोद वादक थे, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। यामिनी कृष्णमूर्ति ये भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी नृत्य की फेमस कलाकार थे। और सोलेस चिल्मा, इनका भी हाल ही में मृत्यु हो गया है, ये कहाँ के उपराष्ट्रपति थे? ये मलावी देश के उपराष्ट्रपति थे। सातवां प्रश्न है, हाल ही में सी ए वी ए महिला वॉलीबॉल राष्ट्रीय लीग किसने जीती है? तो यह जीता गया है भारत के द्वारा। ठीक है, तो सी ए वी ए महिला वॉलीबॉल राष्ट्रीय लीग किसने जीता है? तो भारत ने जीत लिया है। इसके बारे में अध्ययन करें तो सी ए वी ए महिला वॉलीबॉल राष्ट्रीय लीग, इसका आयोजन पूछे होस्ट कि कौन सा देश था? तो काठमांडू नेपाल में इसका आयोजन किया गया था। किस स्टेडियम में? तो दशरथ स्टेडियम में फाइनल मैच खेला गया था। किसके बीच में? भारत और नेपाल के बीच में खेला गया था, जिसमें महिला वॉलीबॉल राष्ट्रीय लीग भारत जीत जाता है और नेपाल इसमें उप विजेता बन जाता है। ठीक है, तो विजेता कौन बना? भारत, और उप विजेता नेपाल बना है। नेपाल के पीएम कौन है? तो केपी शर्मा ओली जी हैं। नेपाल की राजधानी का क्या नाम है? तो यहाँ की राजधानी का नाम है काठमांडू। इंद्रधनुष सम्मेलन अभी जो है हाल ही में किसके लिए किया जाता है? तो यह किया जाता है L G B T Q समुदाय के लिए। और इंद्रधनुष सम्मेलन पहली बार कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो नेपाल में किया गया है। नेपाल से अगर पूछे सीमा बनाने वाले भारतीय राज्य कौन कौन से हैं? तो उत्तराखंड, यूपी, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, ये सभी पांच राज्य जो है नेपाल से सीमा बनाते हैं।
आठवां प्रश्न है, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के अनुसार शव दाताओं के अंगदान में देश का शीर्ष राज्य कौन सा है? यानी कि इसमें कहा गया है कि शव दाताओं के द्वारा जो अंगदान किया जाता है इस मामले में देश में पहला स्थान किस राज्य का है? तो यह तेलंगाना का पहला स्थान है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। शवदाताओं के शवदाताओं के अंगदान में अगर पूछे राज्य राज्य का पहला स्थान किस राज्य का है तो देश में पहला स्थान है तेलंगाना का, दूसरा स्थान है तमिलनाडु और कर्नाटक का दूसरा स्थान है। ठीक है, जब कोई मर जाता है तो अपने अंग को अगर दान करने के मामले में देखा जाए तो पहला स्थान तेलंगाना का है, दूसरा स्थान तमिलनाडु और कर्नाटक का है। अंगदान अधिनियम अगर पूछे हमारे संविधान में किस एक्ट से उल्लेखित किया गया है तो उन्नीस सौ चौरानवे के एक्ट से अंगदान अधिनियम लाया गया था। वर्तमान में पूछे स्वास्थ्य मंत्री कौन है तो जेपी नड्डा साहब हैं। कौन है? तो जेपी नड्डा साहब वर्तमान में स्वास्थ्य मंत्री हैं। विश्व रक्तदाता दिवस कब मनाया जाता है? यह चौदह जून को मनाया जाता है। सर्वदाता रक्त समूह अगर पूछे किसे कहते हैं तो ओ माइनस को कहते हैं, जबकि सर्वग्राही रक्त समूह किसे कहते हैं? ए प्लस ए बी पॉजिटिव को कहते हैं। नौवां प्रश्न हमारा है, हाल ही में स्थानीय निकाय चुनाव के लिए दो बच्चे वाली नीति को किसने समाप्त कर दिया है? स्थानीय चुनाव यानी पंचायती राज जो चुनाव होते थे उसके लिए दो बच्चे वाली नीति किस राज्य ने समाप्त कर दिया है? गुजरात, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आंध्र प्रदेश ने समाप्त कर दिया है। आंध्र प्रदेश के द्वारा भी स्थानीय चुनाव निकाय चुनाव में two policy two child policy जो है इसे समाप्त कर दिया गया है, यानी दो बच्चों की नीति वाली पॉलिसी जो है समाप्त कर दी गई है आंध्र प्रदेश में स्थानीय निकाय चुनाव के लिए। और अगर पूछे कि आंध्र प्रदेश के सीएम कौन है तो चंद्रबाबू नायडू जी हैं। और इसका कारण क्या बताया है कि आंध्र प्रदेश में घटती प्रजनन दर के कारण जो है दो चाइल्ड पॉलिसी जो है इसे समाप्त कर दिया गया है। इसमें बताया गया है कि आंध्र प्रदेश का जो प्रजनन दर है यह एक दशमलव पाँच प्रतिशत है, यानी कि इसमें दो जोड़े मिलकर कितने बच्चे पैदा कर रहे हैं तो दो जोड़े मिलकर तीन बच्चे पैदा कर रहे हैं। ठीक है, यानी दो कपल मिलके तीन बच्चे पैदा कर रहे हैं, यानी कि एक बच्चे एक कपल के ऊपर कितना, एक कपल के ऊपर डेढ़ बच्चे जा रहे हैं। ठीक है, ऐसा नहीं है कि कोई आधा बच्चा पैदा हो रहा है, तो मान लीजिए कोई एक कपल एक पैदा कर दे रहा है तो कोई दूसरा कपल जो है दो पैदा कर दे रहा है, तो दो कपल मिलकर जो है कितने पैदा कर रहे हैं तो तीन। तो इसी को देखते हुए कि भविष्य में जो है आंध्र प्रदेश की जनसंख्या जो है घट सकती है, इसीलिए जो है two policy two child policy को जो है समाप्त कर दिया गया है। और किसके द्वारा, तो सीएम चंद्रबाबू नायडू जी के द्वारा समाप्त कर दिया गया है। वहीं पूछे कि राष्ट्रीय प्रजनन दर कितना है तो टू पॉइंट एक प्रतिशत है, यानी कि एक जोड़ा इसमें दो बच्चे पैदा कर रहा है। और जबकि आंध्र प्रदेश में एक जोड़ा जो है कभी एक बच्चे तो कभी दो बच्चे पैदा कर रहा है, जबकि राष्ट्रीय स्तर पर एक जोड़ा जो है कितने कितने बच्चे पैदा कर रहा है, दो बच्चे पैदा कर रहा है। तो राष्ट्रीय प्रजनन दर टू पॉइंट एक प्रतिशत है, जबकि आंध्र प्रदेश का प्रजनन दर वन पॉइंट फाइव प्रतिशत है।
नेक्स्ट अगर बात करते हैं लोकल गवर्नेंस, अगर पूछे कि लोकल गवर्नेंस ब्रिटिश काल में इसके जनक कौन मानते, माने जाते थे तो लॉर्ड रिपन माने जाते थे। पंचायती राज के बारे में थोड़ी सी जानकारी देखते हैं। पंचायती राज का अगर गठन पूछे कब किया गया था तो पंचायती राज का गठन किया गया था बलवंत राय मेहता कमेटी की सिफारिश पर 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को किया गया था। बलवंत राय मेहता की सिफारिश पर ही त्रिस्तरीय पंचायती राज का गठन किया गया था और पहली बार जो है त्रिस्तरीय पंचायती राज किस जिले में लागू किया गया था तो नागौर जिले में लागू किया गया था, जो कि राजस्थान का जिला है। और वहीं दूसरी जो है समिति का गठन किया गया था पंचायती राज के गठन के लिए, यह किया गया था अशोक मेहता कमेटी के कमेटी का गठन किया गया था और अशोक मेहता कमेटी ने द्विस्तरीय पंचायती राज का उल्लेख किया था और इसमें जो है ब्लॉक स्तर का जो स्तर था, मतलब इसमें ती, तीन स्तर के बजाय दो स्तरों पर बात कही गई थी, इसमें ब्लॉक स्तर को समाप्त कर दिया कर देने की बात कही गई थी। तो अशोक मेहता द्विस्तरीय पंचायती राज का गठन किया गया था और बलवंत राय मेहता के सिफारिश पर त्रिस्तरीय पंचायती राज का गठन किया गया था। त्रिस्तरीय पंचायती राज के लिए अगर पूछे पहली बार चुनाव कहाँ किया गया था तो पहली बार चुनाव किया गया था आंध्र प्रदेश में। आखिरी प्रश्न हमारा है करंट अफेयर का, हाल ही में आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति ने रेपो रेट कितनी निर्धारित की है? तो आरबीआई के द्वारा मौद्रिक नीति समिति ने रेपो रेट कितना निर्धारित किया है, जिसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए 6.5% निर्धारित की है। एमपीसी यानी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, इसे मौद्रिक नीति समिति भी कहते हैं, इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? तो एमपीसी के अध्यक्ष होते हैं आरबीआई के गवर्नर, और आरबीआई के गवर्नर वर्तमान में कौन है? तो शक्तिकांत दास जी हैं। एमपीसी में कुल कितने सदस्य होते हैं? तो कुल छः सदस्य होते हैं, तीन सदस्य आरबीआई से होते हैं और तीन सदस्य जो है केंद्र सरकार के होते हैं। एमपीसी के द्वारा जो है जो रिपोर्ट प्रस्तुत की जाती है प्रति दो माह में एक बार की जाती है, यानी कि एक साल में छः बार जो है एमपीसी अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करता है। और एमपीसी के द्वारा जो रेपो रेट निर्धारित की गई है इस बार भी 6.5% निर्धारित की गई है, यानी कि पिछले महीने के पिछला महीना में भी कोई परिवर्तन नहीं हुआ था और इस माह भी इसमें कोई रेपो रेट में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। रेपो रेट किसे कहते हैं ये देख लेते हैं। आरबीआई के द्वारा बैंक को अल्पकाल के लिए जिस दर पर लोन दिया जाता है उसे ही रेपो रेट कहते हैं। अगर आरबीआई किसी बैंक को लोन देता है तो किस काल के लिए देता है? तो अल्पकाल के लिए लोन देता है और जिस दर पर लोन दिया जाता है उसे ही रेपो रेट कहते हैं। ठीक है, अब हम देख लेते हैं करंट अफेयर रिवीजन में सेट नंबर 10 यानी प्रैक्टिस सेट हम दसवां देखते हैं, जिसमें आप सभी को 20 करंट अफेयर क्वेश्चन व लाइनर मिलेंगे, जिसको हम जल्दी से रिवीजन करेंगे, जो कि आने वाले एग्जाम जैसे यूपी पुलिस, आरओ आरओ के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास है। ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? तीसरा स्थान है। पहले स्थान पर यूएसए, दूसरे स्थान पर चीन, तीसरे स्थान पर भारत है। पीटर हिग्स, अभी इनका जो है हाल ही में निधन हो गया है। पीटर हिग्स के द्वारा खोज किया गया था हिग्स बोसान को, जिसे गॉड पार्टिकल भी कहते हैं। तो गॉड पार्टिकल की खोज हिग्स किसके द्वारा किया गया था? तो पीटर हिग्स के द्वारा किया गया था।
नेक्स्ट प्रश्न हमारा है, John L Jack Swigert junior award अभी यह किसे दिया गया है? तो यह इसरो को दिया गया है, यह आपको याद रखना है। खुबानी खेलना महोत्सव 2024 यह किस राज्य में मनाया जाता है? तो यह लद्दाख में मनाया जाता है। सुविधा पोर्टल, इसके साथ साथ सक्षम ऐप, सी विजिल ऐप और स्वीप ऐप, ये सभी जो है ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा लॉन्च किया गया है। गणगौर त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तो राजस्थान में मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय साहित्य पुरस्कार ममता सागर जी को दिया गया है, ये आपको याद रखना है। 2023-24 में राष्ट्रीय राजमार्ग यानी एनएच का कितना निर्माण किया गया है? 2023 से 24 में तो बारह हज़ार तीन सौ उनचास किलोमीटर का निर्माण किया गया है दो हज़ार से चौबीस में, दो हज़ार तेईस से दो हज़ार चौबीस के बीच में। इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के सदस्य अभी हाल ही में कौन बनाए गए हैं? तो जगजीत पावड़िया जी बनाए गए हैं और ये इंटरनेशनल नारकोटिक्स के तीसरी बार सदस्य बनाए गए हैं। सी डोम अगर पूछे रक्षा प्रणाली किस देश का है तो यह ईरान का है। यह समुद्र में काम करता है, जबकि स्थल पे पूछे या सी लेवल पे यानी कि समुद्र में काम करता है, जबकि अगर बात करते हैं ज़मीन पर या फिर स्थल में पूछे कौन सा रक्षा प्रणाली का कार्य करता है तो आयरन डोम यह जो है ज़मीन पर कार्य करता है, जबकि सी डोम यह जो है समुद्र में काम करता है। ये दोनों जो है रक्षा प्रणाली इजराइल के हैं। अंडर वाटर ड्रोन जिसका नाम है मंटारे, इसको किसने लॉन्च किया है? तो यूएसए ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, स्वर्ण स्वयं सेवक पुरस्कार 2024 किस किसके द्वारा दिया गया है? तो यह पुरस्कार यूएसए के द्वारा दिया गया है। किसे दिया गया है? तो आचार्य लोकेश मुनि जी को दिया गया है। लक्षद्वीप में शाखा खोलने वाला पहला निजी बैंक कौन सा है? तो एच डी एफ सी है। नेक्स्ट प्रश्न है, लिंडी कैमरून, ये उत्तर ये यूके यानी ब्रिटेन की पहली महिला उच्च उच्चायुक्त नियुक्त की गई हैं। कहाँ पर? इंडिया में नियुक्त की गई हैं। तो पहली बार ऐसा हुआ है कि ब्रिटेन ने पहली बार किसी महिला को जो है उच्चायुक्त बनाया है और इन्हें नियुक्त किया है भारत में, जिनका नाम है लिंडी कैमरून। पंद्रहवां प्रश्न है, ऑनलाइन आधार एटीएम किसने शुरू किया है? तो यह शुरू किया गया है इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के द्वारा। उत्तर प्रदेश का पहला ग्लास स्काई वॉक कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो उत्तर प्रदेश का पहला ग्लास स्काई वॉक यह स्थापित किया गया है चित्रकूट उत्तर प्रदेश में। इसका आकार जो है किस किस प्रकार का है? तो धनुष बाण के आकार का स्काई ग्लास बनाया गया है। अगर पूछे किस वाटरफॉल पर बनाया गया है तो तुलसी जलप्रपात पर बनाया गया है। विश्व साइबर अपराध सूचकांक में भारत की रैंक कितनी है? तो भारत की रैंक दसवीं है। सैन्य अभ्यास डस्ट लीग यह किसके बीच में होता है? तो भारत उज्बेकिस्तान के बीच में होता है। वैश्विक अपराध आउटलुक और सांख्यिकी रिपोर्ट 2023 किसके द्वारा जा, जारी किया गया है? तो यह रिपोर्ट जारी किया जाता है डब्ल्यूटीओ यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जारी किया जाता है। John Dirk Gairdner global health award यह किस किसको दिया गया है? तो यह डॉक्टर गगनदीप जी को दिया गया है, ये आपको याद रखना है स्टूडेंट। इस प्रकार से हमने अपने 20 करंट अफेयर क्वेश्चन का रिवीजन किया है और साथ साथ में 9 अगस्त के करंट अफेयर क्वेश्चन और उसकी पूरी व्याख्या के साथ प्रश्नों को सॉल्व किया है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। शाम को जो है 5 बजे उत्तर प्रदेश से संबंधित यूपी पुलिस के लिए विशेष क्लास चल रही है, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ क्लास में जरूर जुड़े शाम को 5 बजे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए आप सभी को प्यारा सा जय हिंद, जय भारत।